हेलो बहनों, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल में। सो बहनों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप सभी को अपने फ़ोन पे लोकेशन मैप कैसे सेट करना है। जब से पोषण ट्रैकर में लोकेशन अपडेट आई है, तब से आप लोगों को अपने पोषण ट्रैकर में काम करने में दिक्कतें आ रही हैं, location on नहीं हो रहा है, तो आप लोगों को किस तरह से location on करना है अपने फ़ोन में, तो चलिए आज हम इस टॉपिक पे बात करने वाले हैं। तो आप लोगों को वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है और आप सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। और जिन भी आंगनबाड़ी बहनों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको वीडियो के नीचे ब्लैक कलर का सब्सक्राइब लिख के आ रहा होगा तो आप उसे टच कर लेंगे। और जिन आंगनबाड़ी बहनों ने मुझे सब्सक्राइब कर लिया है तो उन आंगनबाड़ी बहनों को बहुत बहुत धन्यवाद। और आप मेरी वीडियो को इसी तरह से देखते रहिएगा, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगी मेरी वीडियो। और यदि आप सभी को पोषण ट्रैकर में कोई दिक्कतें हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, तो मैं आप सभी के सवाल का जवाब दूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप सभी को अपना डाटा ऑन कर लेना है, यानी आपको अपना नेट ऑन कर लेना है। तो आप अपनी सेटिंग से नेट ऑन कर लेंगे और उसके बाद आप सभी अपने फ़ोन की सेटिंग से location on करेंगे। तो आपका इस तरह से location on करेंगे, यहाँ पे आपको लोकेशन का ऑप्शन मिल दिखेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी लोकेशन अभी ऑन है, तो मैं इसे लोकेशन को ऑन करूँगी। लोकेशन को ऑन करने के उपरांत आपको लोकेशन को थोड़ी देर तक दबाए रखना है और जैसे ही आप लोकेशन को दबाए रखेंगे तो आपको इस तरह का यहाँ पे पेज खुल के आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा लोकेशन यहाँ ऊपर ब्लू कलर का ऑन दिखाई दे रहा है और उसके बाद यहाँ पे नीचे है ऐप परमिशन। यहाँ पे आपको इस तरह का ऐप परमिशन लिख के आएगा, तो आप इसे टच करेंगे। आप ये सेकंड नंबर पे ऐप परमिशन को टच कर लेंगे और उसके बाद आपको इस तरह से काफ़ी ऐप मिलेंगे। तो यहाँ पे आपको एक पोषण ट्रैकर ऐप का ऑप्शन मिलेगा और आप देख सकते हैं यहाँ पे पोषण ट्रैकर का ऐप है। तो आप इस ऐप को क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे, allow only using this app तो और दूसरा है डैनी। तो यहाँ पे आपको जो फर्स्ट ऑप्शन है अलाउ पे, इसे अलाउ कर लेना है। आप इस बिंदु पे टच करेंगे तो ये आपका ब्लू हो जाएगा और उसके बाद आप बैक जाएंगे, इसे कट कर देंगे और कट करने के बाद आप अपना पोषण ट्रैकर ओपन करेंगे और लोकेशन आपको ऑन ही रखनी है, लेकिन ये जो अंदर की सेटिंग है जो मैंने अभी आपको बताई वो उसको आपको मैप सेट कर लेना है। और ये मैप सेट आपको एक ही बार कर लेना है। जैसे मैंने अभी आपको वीडियो में बताया कि मैंने मैप अंदर से किस प्रकार सेट किया, उसे आप सिर्फ एक बार करेंगे और उसके बाद बस आपको ये यहाँ पे जो सेटिंग है location on off यही करना है। यदि आप अपना पोषण ट्रैकर पर जब कार्य करते हैं तो आप अपना location on कर लीजिएगा, उसके बाद ही पोषण ट्रैकर पर काम कीजिएगा। और जब तक आप अपने आंगनबाड़ी केंद्र में काम कर रहे हैं तब तक आप अपना location on रखिएगा। और उसके बाद हम अपने पोषण ट्रैकर पे आ जाते हैं। तो यहाँ पे हमारा पोषण ट्रैकर का होम पेज आ गया है। तो यहाँ से आप जो भी काम कर रहे हैं पहले वहाँ से आप location on कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पे आप कुछ भी काम कीजिएगा अपने पोषण ट्रैकर का। तो चलिए मैं आप लोगों को अपना पोषण ट्रैकर का कुछ काम करके दिखाती हूँ। यहाँ पे मान लीजिए मैं होम विज़िट करती हूँ, तो हम यहाँ पे जाएंगे होम विज़िट पे, हम होम विज़िट को क्लिक करेंगे और उसके बाद आप देख सकते हैं मैंने होम विज़िट कंप्लीट कर लिया है। तो चलिए इसे हम बैक करते हैं और तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अपना होम विज़िट कंप्लीट कर लिया है। और होम विज़िट तो मैंने कंप्लीट कर लिया, लेकिन मैंने अपनी location on भी रखी है। अब उसे करना है हमें ऑनलाइन जो हमारा डाटा फीड होगा। तो अब जाएंगे हम अपना लोकेशन के ऑप्शन पे। तो आप लोकेशन को ऑन करेंगे और यहाँ पे आपको यस करना है, आप यस पे जाएंगे। उसके बाद please allow Poshan tracker map your anganwadi केंद्र लोकेशन। फिर उसके बाद जो आपने कार्य किया था उसे आप ओके करेंगे। यहाँ से ओके करने के बाद कुछ देर आपको इस तरह से वेट करना पड़ेगा। उसके बाद आपका ये इस तरह से सक्सेसफुल हो जाएगा और आप देख सकते हैं यहाँ पे लोकेशन मैप सक्सेसफुली लिख रहा है। तो इस तरह से आप अपने पोषण ट्रैकर पे लोकेशन को ऑन करके कार्य कीजिएगा। और सबसे पहले आपको अपना मैप सेट करना होगा, तभी जाके आपका ये बाहर से इस तरह सक्सेसफुल दिखाएगा। आपको मैंने जिस तरह से बताया है आप उसी तरह से ठीक अपनी अंदर सेटिंग पे जाके लोकेशन का मैप सेट कर लीजिएगा पोषण ट्रैकर का। और उसके बाद जो अंदर का मैप सेट करना है वो आप एक ही बार कीजिएगा और फिर उसके बाद डेली आपको लोकेशन के बाहर से बस लोकेशन सेटिंग को ऑन ऑफ करना है। आप जब कार्य कर रहे हैं तब ऑन कीजिएगा, अदरवाइज़ फिर बंद भी कर सकते हैं। और यहाँ से फिर आप डेली का रूटीन बनाएंगे कि आपको location on कर लेना है केंद्र पे जाने के बाद, और फिर जो भी कार्य कर रहे हैं कार्य को करने के बाद आपको फिर update location पे आना है और update location को टच करने के बाद यहाँ पे यस करना है और फिर ओके करके अपना कार्य ऑनलाइन सबमिट कर लेना है। तो तब जाके आपका सारा डाटा ऑनलाइन शो करेगा। तो ये थी हमारी लोकेशन वाली जानकारी, तो आप लोग को अच्छी लगी होगी। और यदि आपके लिए मेरी हर कोई वीडियो हेल्पफुल रहती है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट में बताइएगा। और यदि आपको पोषण ट्रैकर के बारे में कोई समस्या है आप मुझसे पूछ सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा प्लीज़, और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और जिन भी बहनों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि उनको मेरी पोषण ट्रैकर की वीडियो देखने को मिलेगी। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपको अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।